हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो इस Video में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप घर बैठे अपने फ़ोन से ऑनलाइन Railway ticket बुक कर सकते हैं। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, आप कभी भी अगर टिकट बुक करते हैं तो वेटिंग टिकट कभी मत बुक करना, हमेशा कंफर्म टिकट ही बुक करना। दोस्तों अगर आप ऑनलाइन वेटिंग टिकट बुक कर लेते हैं और रिजर्वेशन चार्ट बनने से पहले आपकी टिकट कंफर्म नहीं होती है तो आपकी टिकट ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगी। दोस्तों उसके थोड़े से चार्जेस कट जाएंगे और बाकी आपका रिफंड हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप हमेशा ऑनलाइन कंफर्म टिकट ही बुक करें, वेटिंग टिकट बुक ना करें। तो दोस्तों मैं आपको ऐप से टिकट बुक करना बताऊंगा। सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है irctc। आपको इस ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना। मेरा पहले से इंस्टॉल है इसलिए मैं इसे अपडेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों इंस्टॉल होने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। टिकट बुक करने के लिए आपके पास irctc की आईडी होनी चाहिए। आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेनी है। आपने ऊपर अपना यूज़र नेम डालना है और नीचे पासवर्ड और नीचे कैप्चा डाल देना है। उसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आईडी लॉगिन होने के बाद आपको 4 डिजिट पिन सेट करना है। उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। आपकी आईडी लॉगिन हो जाएगी। उसके बाद आपको प्लान माई जर्नी पर क्लिक करना है। तो दोस्तों पहले नंबर पर है फ्रॉम, आपको जहां से जर्नी स्टार्ट करनी है। दूसरे नंबर पर है टू, आपको जहां पर अपनी जर्नी एंड करनी है। तीसरे नंबर पर आपकी क्लास आ जाती है, आपको स्लीपर में जाना है या एसी में जाना है। और नीचे डेट दे रखी है किस डेट को आपको जर्नी करनी है। तो मैं फॉर्म भर देता हूँ। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने के बाद सर्च ट्रेन पर क्लिक कर देना है। अब आपको ये अवेलेबल सीट्स दिखा देगा, टू एस में अवेलेबल दिखा रहा है तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ और पैसेंजर डिटेल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद I agree. अब आपको ऐड न्यू पर क्लिक कर देना है और उसका नाम डालना है जिसको ट्रैवल करना है। जिसकी भी टिकट आप कर रहे हो उसका आपको यहाँ पर नाम फिल करना है, एज डालनी है, जेंडर डालना है और ऐड पैसेंजर पर क्लिक कर देना है। अब आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है और आपको डेस्टिनेशन एड्रेस डालना है। जिस जगह पर आप जा रहे हो आपको उसका एड्रेस डालना है। एड्रेस डालने के बाद अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड आप जिससे पेमेंट कटवाना चाहते हैं तो आपको फर्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। और अगर आपके पास यूपीआई आईडी है तो आपको नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपको नीचे नो पर क्लिक कर देना, रिव्यू माई जर्नी डिटेल पर क्लिक कर देना। अब आपको नीचे ये आपकी पेमेंट दिखा देगा, आपके कितने पैसे कटेंगे और प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर देना है। थोड़ा सा नीचे आ जाना और कैप्चा फिल करना है, उसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पर आपका पेमेंट पेज आ जाएगा, आपको अपनी पेमेंट यहाँ पर कर देनी है। अगर आपके पास पेटीएम की यूपीआई आईडी है तो आप उसे ऊपर फिल कर देंगे, और अगर किसी अदर बैंक की यूपीआई आईडी है तो आप नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके उसको फिल कर देंगे। तो दोस्तों पेमेंट होने के बाद आपको दोबारा ऐप पर आ जाना और यहाँ पर नो thanks पर क्लिक कर देना है। ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन बना उस पर क्लिक कर देना, आपकी टिकट डाउनलोड हो जाएगी। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको टिकट को दोबारा निकालना है तो आपको माई ट्रांजैक्शन पर क्लिक करना है। ये नीचे थर्ड वाला ऑप्शन, उसके बाद आपको माई बुकिंग पर क्लिक करना है, आपकी टिकट शो हो जाएगी। तो दोस्तों अब तक के लिए इतना ही। तो दोस्तों Video अच्छी लगे तो Subscribe बटन दबा दें और Bell icon दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट Video.